हेलो एप्रिवन, स्वाग आते हैं आप सभी का इस सैनल पे इस वीडियो में एप स्क्रिप्ट से गुगल डॉक्स को क्रेट करना और गुगल डॉक्स के मेथोड्स के बारे में देखते हैं सबसे पहले इसका रिनेम करते हैं अब यहां पर वार डॉक्स इस इकल टू डॉकुमेंट एप डॉक्स क्रेट और इस डॉकुमेंट का कुछ नेम देंगे अभी इस गुगल डॉक्स में कोई डॉक्स फाइल नहीं है अब इसको सेव करते हैं इसको रॉन करते हैं और फर्स्ट टाइम में परमिसन देना होगा अब गुगल डॉक्स ड्राइब में क्रेट हो गया होगा रिफ्रेश करते हैं एक न्यू गुगल डॉक्स फाइल क्रियेट हो गया अब इसको कॉमेंट करते हैं अब इस फाइल को ओपन करते हैं अब इस डॉक्स में कुछ टेक्स्ट इंसर्ट करेंगे गुगल एप स्क्रिप्ट के थ्रूप तो उसके लिए या तो इसका यह आईडी या पूरा यूवेरल का जरूत पड़ेगा अभी पूरा यूवेरल कॉपी करते हैं कॉपी वार वार कोटेशन के बीच में होगा वार डॉक इस इकल टू डॉकुमेंट एप डॉट और इसमें कई सारे मेथड्स मिलेंगे किसी भी डॉक्स को ओपन करने के लिए डॉट के बाद ओपन बाई आईडी और ओपन बाई वेरल यह दो अप्शन है तो अभी हमने यूएरल ले रखा है तो यह सेकेंड वाला ओपन बाई वेरल करते हैं और इसमें यूएरल वार बोडी यह गूगल डॉक्स का बोडी है यह बोडी इस इकल टू डॉक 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 और और इसमें भी कई सारे मेतर्स मिलेंगे एड बॉक मार्क एड एड एडिटर एड एडिटर्स यह कई सारे मेतर्स मिल जाएंगे उन में से अभी गेट बोडी करते हैं अब इस डॉक्स के बोडी में कुछ पैराग्राफ एंटर करते हैं उसके लिए बोडी. अपेंड अपेंड के लिए भी कई सारे अप्सन हैं अपेंड टेबल अपेंड पैराग्राफ अभी पैराग्राफ अपेंड करते हैं टेक्स्ट में हेलो एब्रिवन यह करते हैं अब इसको रन करते हैं हेलो एब्रिवन इस Google Docs में append हो गया होगा यह देखें append हो गया फिर से run करते हैं यह फिर से आगया और जितने बार भी run करते रहेंगे उतने बार यह data append होते रहेंगे अभी इसको close करते हैं अभी इसको remove करते हैं अब variable में var para1 is equal to यहाँ पर एक एंटर करते body.append paragraph paragraph text के लिए var para2 is equal to body.append paragraph अब इसमें यह करते हैं पहले इस data को remove करते हैं इस data को remove करने के लिए पहले इनको comment करते हैं अब यहाँ पर body dot clear अब इसको run करते हैं यह देखी यह data remove हो गया अब इसको remove करते हैं अब जितनी बार भी run करते रहेंगे अब इसको run करते हैं यह देखी आ गया इसमें अब जितनी बार भी run करते रहेंगे वहाँ पर append होता है रहेगा यह देखी है इसको remove करते हैं body dot clear इसको run करते हैं यह सारा data clear हो गया और भी कई सारे methods मिल जाएंगे body dot clear copy edit as text find element find text और यह कई सारे और भी methods है append table और यह सारे methods के बारे में detail में जामना होता हो इन methods में click करेंगे यहाँ पर read more का option मिल जाएगा इसमें click करेंगे देन यह इसमें option है append table करते हैं अभी उससे पहले एक array बनाते हैं वार easy culture 30 mango कॉमा 80 अब इसको 2D array में करते हैं body.quend table table में यह जो array बनाया अब इसको run करते हैं अब यह table insert हो गया होगा यह देखें apple 30 यह table में insert हो गया और यह कई सारे और भी methods हैं इनके बारे में खुद भी देख सकते हैं किसी भी methods में देखना हो इसमें click करेंगे और यहाँ पर right side में right arrow है इसमें click करेंगे read more का option आजाएगा इसमें click करेंगे then यह option मिल जाएगा okay guys I hope एफ वीडियो काफी अलपुल रही होगी मिलते अगले वीडियो में